चीन में आज से शुरू होने जा रहे विंटर ओलंपिक्स 2022 की किसी भी ऑफिशियल सेरेमनी में भारत के राजदूत शिरकत नहीं करेंगे। विदेश मंत्रालय ने गुरुवार को यह जानकारी दी है। मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने कहा है कि यह अफसोस की बात है कि चीन ओलंपिक गेम्स के बहाने सियासत कर रहा है। Beijing में हमारे चार्ज डी अफेयर्स यानी एक प्रकार से जो कार्यवाहक राजदूत होते हैं, इन गेम्स की ओपनिंग या क्लोजिंग सेरेमनी में हिस्सा नहीं लेंगे। भारत ने आखिर ऐसा क्यों किया है? विंटर ओलंपिक्स में भारत ने चीन का बहिष्कार क्यों किया है? इसके बारे में आगे हम पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको देने जा रहे हैं। इसके पहले यदि वीडियो आपको पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिए। दोस्तों, भारत ने विंटर ओलंपिक्स में चीन का बायकॉट करने का फैसला इसलिए लिया है क्योंकि भारत को ऐसी रिपोर्ट्स मिली है जिनमें बताया गया था कि चीन के खेल सेरेमनी में टार्च रिले में एक ऐसे कमांडर की फाबाओ को मशाल सौंपी गई जो 2020 में हुए गलवान घाटी संघर्ष में शामिल था। भारत के अलावा अमेरिका समेत कई देशों ने भी विंटर ओलंपिक्स के डिप्लोमेटिक boycott का फैसला किया है। फाबाओ ने बुधवार को टार्च रिले में शिरकत की थी। जब भारत को इसकी रिपोर्ट्स मिली तो भारत ने इसे एक राजनीतिक कूटनीति मानते और समझते हुए विंटर ओलंपिक्स गेम का boycott करने का फैसला लिया है। जानते हैं कि कमांडर की फाबाओ कौन है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक फाबाओ चीन की सेना यानी पीपुल्स लिबरेशन आर्मी पीएलए में रेजिमेंट कमांडर है। 15 जून 2020 को लद्दाख की गलवान घाटी में संघर्ष के दौरान वे भी गंभीर तौर पर जख्मी हुए थे और उसे भारतीय सैनिकों ने पकड़ भी लिया था। बाद में उसे चीन को सौंपा गया था। दिसंबर में उसने चीन के सरकारी टीवी चैनल को एक स्पॉन्सर्ड इंटरव्यू दिया था, जिसमें उसने गलवान घाटी की घटना के बारे में बताया था। फाबाओ ने कहा था, मैं सरहद पर जाने के लिए फिर से तैयार हूँ। हम अपनी एक इंच ज़मीन भी किसी को नहीं देंगे। चीन की सेना ने उसे वीरता पुरस्कार भी दिया है और उस टीवी प्रोग्राम में उसके साथ चार और सैनिक भी शामिल हुए थे। 5 मई 2020 को गलवान संघर्ष में भारत के 20 जवान शहीद हुए थे और दूसरे सभी देशों की जो मीडिया रिपोर्ट्स है वो कहती है कि वहाँ भी चीन के 40 सैनिक मारे गए थे। हालांकि शी जिनपिंग सरकार ने कभी भी चीन की सेना यानी पीपुल्स लिबरेशन आर्मी के मारे गए सैनिकों की न तो सही संख्या बताई है और न ही कोई जानकारी दी है।
इसके अतिरिक्त अमेरिका सहित कई देशों ने विंटर ओलंपिक्स 2022 का डिप्लोमेटिक बायकॉट करके चीन को मानवाधिकारों पर सख्त संदेश दिया है। यानी ये कहा है कि यदि वहाँ पर लोकतंत्र नहीं होता है और मानवाधिकारों की सुरक्षा नहीं की जाती है तो पूरा विश्व चीन का बायकॉट कर सकता है। तो अब इन सारी जानकारी के बाद आप समझ गए होंगे कि लद्दाख में गलवान घाटी में जो तनाव हुआ था उसके ही कारण भारत ने चीन का विंटर ओलंपिक्स में बायकॉट किया है। हालांकि इस संघर्ष में 14 दौरों की बातचीत हो चुकी है, लेकिन अभी भी मुख्य पॉइंट्स को लेकर दोनों देश आमने-सामने हैं और पीछे हटने को तैयार नहीं हैं।